भारत माता की जएब भारत माता की जएब राष्ट्री अद्यक्षर, स्रिमान नड्डाजी, राजनाजी, अमिद्भाई और सभी साथी. आज सदस्यता अभ्यान का एक और दोर प्रारंब हो रहा है. भारतिय जनसंग से लेकर के अब तक हमने देश में एक नई राजनीतिक संस्कृति लाने का भर्सक प्रयास किया है. जब तक जिस संगठन के माध्यम से या जिस राजनीतिक दल के माध्यम से देश की जनता सत्ता सुपरत करती है. वो इकाई, वो संगठन, वो दल अगर लोकतांत्रिक मुल्यों को नहीं जीता है, आंत्रिक लोकतंत्र, निरंतर उसमें पनप्ता नहीं है, तो वैसी स्थिती बनती हैं जो आज देश के कई दलों की हम देख रहे हैं. अर्द्या सामीद भ्याई ने कहा है, इंदुस्तान में एक मात्र यहीं दल है, जो अपनी पार्टी के संविधान के अनुसार, अक्षर सहर, लोकतंत्रिक प्रक्रियाओं को उसका पानन करते हुए, अपने कारे का विस्तार कर रहा है और जन सामान्य की आशा आकांशाओं पर खरा उतरने के लिए अपने आपको निरंतर योग्य बनाता रहता है। यह दल ऐसे ही यहां तक नहीं पहुँचा है, अनेकों पीडियां खप गई है। वर्तमान पीडी के अनेक कार करता है जिनके नाम भी नहीं जानते होंगे। ऐसे लोगों ने अपना जीवन खपाया, तब जाकर कि यह दल लोगों के दिलों में जगा बना पाया है। मैं जब राजनीती में नहीं था, उस जनसंग के जवाने में बड़े उत्सां के साथ अपने कार करता है। दिवारों पर दीपक उस समय जनसंग का निशाना था, उसको पेंट करते थे। और कई राजनीतीक दल के नेता अपने भाशनों में मजाक उड़ाते थे। कि दिवारों पर दीपक पेंट करने से सत्ता के गलियारों के तक नहीं पहुँचा जा सकता। हैसा कहते हैं, मजाक उड़ाते थे। हम वो लोग हैं, जिनोंने दिवारों पर कमल पेंट किया, लेकिन इतनी स्रधा से पेंट किया कि विश्वास था, ये दिवारों पर पेंट किया हुआ कमल, कभी ने कभी तो दिलों पर भी पेंट हो जाएगी। और कुछ लोग हमेशा हमारी मजाक उड़ाते रहे हैं, जब सौंसद में हमारे दो सदस्य थे, तब भी इतना भद्दा मजाक हमारे लिए उड़ाया गया था। कुछ लोगों का चरित्र ही ऐसा होता है, और उनको लगता है कि ऐसा करने से वो बड़े बन जाते हैं। लेकिन ऐसी सब प्रकार की आलोचनाओं को जेलते हुए। जन सामान्य के कल्यान के लिए समर्पित हो करके नेशन फस्ट की भावना को जीते हुए। हम चलते ही रहे। और पंडित दिंदायल पाजधीजे ने हमें मंत्र दिया था चरईवेती, चरईवेती, चरईवेती। चलते रहो। एक समय था जब जन संग और भाजपा के कारकरता की पहचान और आज भी कुछ राज्यों में भारतिय जनता पार्टी उसी जीवन के जीते हैं और अपने आदर्सों के लिए जूचते हैं। हमारे कारकरताओं के लिए क्या कहा जाता था। चाहे वो जन संग का कारकरताओं या भाजपा का उसका एक पैर रेल में होता है और दूसरा पैर जेल में होता है। रेल में इसलिए कि भारतिय जनता पार्टी का कारकरता अंदिरंतर भ्रमन करता था। प्रवास करता था। जहां भी उसको जाना होता वो दोड़ता रहता था। और समस्याओं के समाधान के लिए सत्ता पर बैटे विये लोगों के सामने संगर्श करता था। और इसलिए कभी जेल तो कभी बाहर ये उसके स्थिती रहती थी। मुझे आद है, करी पचास साल पहले की बात होगी। जनसेंग के लोग अमदाबाद में सत्यागर कर रहे थे। और एक अपनी कारकरता बहन जो जेल गई थी। करीपरी एक महिला लोग सब जेल में रहे थे। सिर्फ आंदोलन करने के लिए। और उसकी गोद में नव महिने का बच्चा हाथ में लेकर के वो जेल में एक महिना गुजार करके आई थे। ऐसे जुल्म सहकर के यह पार्टी यहां पहुँची है। और यह जुल्म करने वाले लोग एक छोटे से जुलूस को भी स्विकार करने को तयार नहीं होते थे। बनकर देते थे। सत्ता का नशा उतना था उनको। साथियों मैंने सालों तक संगेठन में ही काम किया है। मैं भी कभी इसी प्रकार की बैठे के लिया करता था। सदस्य अध्यान का हिसाब किताब क्या करता था और मेरी ट्रेइनिंग इस काम के लिए प्रमुक रुप से हमारे मान्य सुन्दर्शी जी भंडारी जी में की थी और वे इस विशे में भहुत आगरे ही रहते थे थोड़ा सा भी वो इधर उधर स्विकार नहीं करते थे कभी कभी लोगों को ऐसा भी लगता था कभी एक स्ट्रक्चर बना देने से क्या होगा लेकिन आज हम देख रहे हैं कि उसी स्ट्रक्चर ने देश के आशा अपेक्षा क्यों पूर्ण करने के लिए एक माध्यम बना दिया अब हम सदस्यता के लिए जाएंगे साथ्योय सदस्यता कर्मकान नहीं है हमारे लिए सदस्यतायने अपने परिवार का विस्तार है हमारे परिवार में अगर किसी का जन्म होता है तो जितनी खुशी होती है हमारे परिवार में शादी करकर के कोई बहु आती है तो परिवार के विस्तार का जो आनंद होता है वो आनंद बीजेईबी में जो कोई नया सदस्यतायन ** और इसलिए यह सदस्यताः अभियान आंकडों का खिल नहीं दोस्तों कितने नंबर हम पार कर जाएंगे ये नहीं है ये सदस्थत अभ्यान एक पूर्ण रुप से वैचारिक आंदोलन भी है और भावनात्मक आंदोलन भी है और हमने संगत्रन की गाड़ी को उस पट्री पर दोड़ाना है जिसमें वैचारिक धार भी हो और भावनाओं से भरपूर भी हो क्योंकि हमारी भावनाएं देश भक्ति से प्रेरित है माभारती के कल्याण के लिए 140 करोर देश वास्यों के कल्याण के लिए ये जो सदस्यता अभियान होगा संगत्रन की रचना होगी बुद्ध कमीटिया बनेगी पहले हम सदस्यता अभियान करते थे और अब सदस्यता अभियान करें कुछ चीजे हम नए तरीके से सोच सकते हैं क्या जैसे ये जो सदस्त्य अभियान होगा उसी समय जो संगठन की रचना होगी उसी कालखंड में विधान सभाव में और लोग सभाव में 33% रिजर्वेशन लागू हो गया होगा महिलाओं के लिए अगर ये 33% रिजर्वेशन इसी कालखंड में आने वाला है तो क्या मेरी सदस्त्य अभियान मैं मैं ऐसे सभी लोगों को जोड़ूंगा जो मेरे पारिटी के इतने महत्वक्रों निड़े में अधिक्तम महिलाओं को विजई बना करके MLA MP बना सके साथियों देशों के लिए developing countries के लिए एक मोडल रूप काम हमने किया है और वो है एस्पिरेशनल डिस्टिक एस्पिरेशनल ब्लॉग और हम चाहते हैं कि जो अब तक जिसकी कोई चिंता कोई नहीं करता था परवा नहीं करता था मुलाजिम भी बहाँ पर नौकरी गरने के लिए जाने को तयार नहीं होता था पिछडे रहते थे हमने उसे एस्पिरेशनल डिस्टिक एस्पिरेशनल ब्लॉग बनाया है और हमारी कोईशित हैं कि जल्द से जल्द उस राज्य की जो पैरामिटर्स हैं उसमें जरा भी वो पीशे ना हो हो सके तो उससे भी आगे जाए और हो सके तो नेशनल लेवल पे भी जो पैरामिटर्स में हो जाया और इतना सुखत अनुभव रहा है कि एस्पिरेशनल डिस्टिक में गवर्नांस पर फोकस करने के खारण जन भागीदारी के कारण जन सामान्य की अकांक्षाओं अपेक्षाओं को चिन्नित करकर उस पर काम करने के कारण आज देश की एस्पिरेशनल डिस्टिक एस्पिरेशनल ब्लॉक करीब करीब स्टेट में टॉप की बराबरी करने लग गए है क्या हम अपना संगठन की रचना करते समय यह एस्पिरेशनल डिस्टिक एस्पिरेशनल ब्लॉक उसमें विशेश अभियान चला करके वहां के हर पोलिंग बुथ में अपना जंडा गाड़ सकते हैं दोस्तों और हमें कागर लेके बैठना पड़ेगा मेरे इलागे में यह एस्पिरेशनल ब्लॉक है उन एस्पिरेशनल ब्लॉक के अंदर इतने पोलिंग भूथ है उस पोलिंग भूथ के अंदर मुझे इतनी मेंबर्शिप का टार्गेट है मैं उसको करूंगा हम प्रयास करें आपन और उतमें सीमा वरती गाउं जाने जाते थे और नेगेटिविटी का जन्म उस शब्दों में ही सुरू हो जाता था हमने ताय किया कि आखरी गाउं नहीं है यह मेरे देश के पहले गाउं अगर यह गाउं हिंदुस्तान के सीमा के छोर पर है अगर सूर्ज की पहली किरन आएगी पूरब में होगा तो पहले उसी को स्पर्श करते हुए हम तक पहुँचेगी वो पहला गाउं है और इसलिए हमने पूरी तरह बढ़ला है वीचार क्या हम एक स्पेशल इकाई बनाएं जो जो राज्य सिमावर्ती राज्य है बे ये जो पहला गाउं है उसमें सबसे पहले मेंबर्शिप का भियान चलाएं और पुरे के पुरे गाउं को भारतिय जनता पार्टी का किला बना सकते हैं और जो सिमा के आखरी छोर पर बैठा हुआ वो गाउं जब भारतिय जनता पार्टी का किला बनता है नहीं तब भारत का किला अपने आप बन जाता है तो मेरे लिए सदस्यता ये सिर्फ पार्टी का नंबर बढ़ाने के लिए नहीं मेरी सदस्या मेरे देश को मजबुत बनाने के लिए भी है और इसलिए मैं उन गाउं को किला बना के छोड़ूंगा ये सब ये सब मुम्किन है लाखों कार करताओं के तपस्या के कारण साथ ये उसी फ्रकार से जहां दो राज्य की सीमा ये मिलती है क्या अभी से प्लान कर सकते हैं कि उन दो राज्य की सीमा पर डेट निश्शिट करके मान लीजे महराष्ट और गुजरात की सीमा ये मिलती है तो महराष्ट के कारकरता उनकी सीमा पर आएंगे गुजरात के कारकरता उस दिन उनकी सीमा पर जाएंगे और एक सीमा पर उनके गाउं इसके गाउं साथ मिलकर के मेंबर्सिप बनाएंगे, महरास्ट का गाउं होगा, वहाँ गुजरात के लोग भी नजर आएंगे, गुजरात का गाउं होगा, महरास्ट के लोग नगर आएंगे, और उस स्टेट के बॉर्डर के सभी गाउं को मैं कवर कर सकता हूँ, मैं जब मैं कहता हूँ एक भारत स्रेष्ट भारत मेरे एक भारत स्रेष्ट भारत की ये जो ये जो रेशाए बनी हुई ये नक्से पर मेंबर्शिप के द्वारा मैं महाराश्टा के गाउं को गुजरात के गाउं को वहां के दिलों को जोडने के लिए मैं मेरा कमल खेला सकता नहीं क्या और इसलिए मैं कहता हूं साथियों ये सदस्थता अभियान मेरे देश का सामर्द बढ़ाने के लिए है हमने हमारे ट्राइबल इलाके मुझे आद है एक सदस्थता अभियान के समय में हिमाचल में मेरा दौरा था ये नर्णा जी के लागे में और मैं पाड़ी प्षेत्रों में जाना चाहता था एक पोलिंग बूट पर जाने में मेरा एक दिन लगता था पहाड़ों पर चड़ना पड़ता था और वहां जाकर के एक बीस-बाइस का लोगों की मीटिंग करके मैं नीचे उतरता था पूरा दिन मेरा चला जाता था लेकिन मुझे याने किसी ने तो तपस्या की थी किसी ने तो मेहनत की थी क्या हम हमारे जो ट्राइबल बेल्ट है उसमें दूर गराज के जो छेत्र हैं उसमें भी अभी जैसे आपने देखा होगा पी-एम जन्मन योजना शुरू की है यह पी-एम जन्मन योजना हमारे आदिवासी ख्षेत्रों में भी ऐसे ऐसे इलाके हैं ऐसे ऐसे समू है जहां व्यवस्ताएं इतने सालों के बाद भी पहुंच नहीं पाई थी हमने पी-एम जन्मन योजना बना करके स्पेशल एफट शुरू किया है वो पॉलिटिकल वोट मेंकुरी की ताकत नहीं है कोई जी बहुत छोटी संख्य में है लेकिन साथियों अगर उंगली का नाखुन भी पक जाता है न तो पूरे शरीर में दर्द होता है वो भी तो मेरा सरीर के हिस्से है वो दूखी हो वो दूखी हो पीडित हो मेरा देश्ट में मुझे भी उसकी पीडा होती है इस पीडा का अब अनुभाव करते हैं तब जाकर के पीएम जन्मन योजना जन्म लेती है सरकार तो पहुँचेगी रोड भी बन जाएंगे बच्चों का स्कूल में एडमिशन भी हो जाएगा लेकिन कमल कौन खिलाएगा कौन खिलाएगा और इसलिए साथियों हम इस प्रकार से फोकस करके इन समाजों तक हम पहुँच सकते हैं क्या आज देश में वो लोग जिनोंने तीन तीन चार चार पीड़ी में पक्का घर नहीं देखा था जुनका कोई अथापता नहीं था वो जुग्गी जोपणी में जिन्दगी गुजारते थे वो फुटपांत में जिन्दगी गुजारते थे आज यहां तो कल वहां यहसा ही उनका बसेरा हुआ करता था ऐसे चार करोड परिवारों को हमने एड्रिस दिया है और जब जिन्दगी में घर का पता तै हो जाता है न तो मंजील का पता भी अपनों आप बनने लग जाता है जिनको घर मिला है जिनके जिन्दगी में अप अपना एक स्थाई पीडियों के बाद चार चार पांच पांच पीडियों में कभी उन्हें पके घर में जिन्दगी नहीं गुजारी होगी क्या ये मोका नहीं है दोस्तों उनके पास जाने का लीश्ट लेकर के उनके पास जाना चाहिए क्या उसको नहीं लगना चाहिए कि जित कमल ने मेरे घर की दिवारे बनाई है उस कमल को मैं अब दिल के अंदर जगा दे दू ये भाव उसके अंदर पादा नहीं हो सकता है और इसलिए मैंने कहा कि हमारे लिए ये हमारा जो परिवार का विस्तार है वो विस्तार अपने आपको फैलाने का है ऐसा नहीं है अनेक लोगों को अपने आप में समाने का है हमारे भीतर समाहित करना है हमारे सुखदुख का साथी बनाना है और तब जाकर के एक ऐसा भाजबा परिवार पुरे देश में निर्माण होता है जो रास के सपनों को पूरा करने के लिए एक कैटलिक एजन के रुप में बहुत बड़ी सेवा कर सकता है और इसलिए साथ यो इस सदस्यता अभियान को एक पवित्र कारिय मान करके हमने करना चाहिए और जब कोई व्यक्ति सदस्यता से बनता है न जैसे कोई नाया बच्चा स्कूल जाता है तो माबाप कैसा माहूल बनाते है तिलक करेंगे मिठाई घराएंगे अच्छे कपड़े पहनाएंगे उसी भाव से सदस्यता से बनना चाहिए और मुझे अच्छा लगा आज मुझे इस वातावन में सदस्यता से बनने का मोका मिला उत्सव के वातावन में मैं सदस्यता से बन रहा हूं हम भी सदस्यता अभ्यान को उत्सों में परिवर्तित करें सामने वाला हमारे परिवार में जुड रहा है मतलब हम बड़े गवरव अनुभव कर रहे हैं कि आप हमारे यहाँ आए हमें यह भाव नहीं लाना चाहिए कि हमने उपकार किया है तुम्हें मेंबर बना के नहीं आपने देश हित के लिए आगे आये हैं हमारे लिए गवरों की बात है आप हमारे एक साथी बन गए हैं जीवन बैस से हमें और क्या धंड़ेता चाहिए साथियों आज जो अठारा बिस साल की उमर के लोग है उन्होंने वो अखबार नहीं पड़े हैं जिसकी हेडलाइन हुआ करती थी कि आज इतने लाग का घोटाला हो गया आज इतने करोड का घोटाला हो गया आज ये हो गया ये हो गया ये हो गया आज जो अठारा बिस साल के बच्चे हैं उन्होंने ये पड़ा नहीं है उन्हें पता नहीं है कि दस साल ग्यारा साल के पहले देश के हालत क्या थे उसने एक नया हिंदुस्तान देखा है और इसलिए उसके सपने भी वहीं से शुरू हो जाते है और तब जाकर के हमारी जिम्मेबारी यह नेक गुना बढ़ जाती है क्या हमारा दाइत्व नहीं है कि 18 से 25 साल के पूरी पिड़ी को तार्गेट करके प्लान करके भारतिय जनता पार्टी से जोड़े ताकि उनको भी पता चलें कि उनके माता पिता ने कितने बुरे दिन देखे थे उनके माता पिता कितनी मुसीबतों से गुजरते थे एक टेलीफोन का कनेक्शन लेने के लिए उनको MLMP के घर में चक्कर काटने पड़ते थे एक गैस का कनेक्शन लेने के लिए उनको सालों तक इंतजार करना पड़ता था कभी बिजली का कनेक्शन नहीं मिल पाता था अंधेरे में जिन्दगी गुजर जाती थी बच्चों के लिए पढ़ाई का प्रबंद नहीं था 18 से 25 साल के उन हमारे देश के बेटे बेटियों ने अपने माबाप किस मुसीवतों से गुजरते थे जिन्दगी जीते थे उससे वो अनभिग्य है भारतिये जनता पार्टी के कारकरता का काम है कि उसे भारतिये जनता पार्टी में हमारा मेंबर बना करके साथी बना करके उसे हम कहां से कहां देश को ले गए हैं ये आत्म विश्वात से भरने की जरुरत है साथियों अठारा से पतीस का उमर का व्यक्ति मेरे लिए भाजपा के मतदाता जैसे सिमीत स्वारती विचार से मैं उसकी चर्चा नहीं कर रहा मेरे सामने अठारा पतीस साल का उमर का नवजबान वो मेरे 2047 के सपने का सबसे बड़ी शक्ति का स्रोवत है 2047 में मेरा देश विच्षित भारत बनेगा आज जो 18-22 साल का नवजबान है वो उस समय 50 साल का हुआ होगा उसकी जीवनी की सबसे उर्जावान समय देश विच्षित भारत की यात्रा में होगा उस समय उसकी जीवन की यात्रा चलती होगी एक इतना बढ़िया संजोग होगा कि उसका सामर्थ है हमें विक्सित भारत बनाने के सपने पूरे करने में काम आएगा और इसलिए विक्सित भारत के सपने पूरे करने के लिए जिस सामर्थ की मुझे जरूरत है वो 18-30 साल का मेरा नवजबाना है उसे हमने इस विचार से जोड़ना है नेशन फस के लिए जीने के लिए जोड़ना है हम सरफ चुनावी मशीन नहीं है हम वो खाद पानी है जो देश वाच्यों को सपनों को हम सीचा करते है हम वो खाद पानी है जो अपने आपको खपा करके देश के सपनों को संकल्प और संकल्प को सिद्धी तक ले जाने की यात्रा में अपने आपको डुबो देते हैं जी और इसलिए भारतिये जनता पार्टी का कार करता चुनाव कि कुछ लोगों ने कह दिया है चुनावी मशीर है भाजपा के पास इससे बड़ा भाजपा का कोई अपमान नहीं हो सकता है अरे चुनाव जीतना है तो मेरी पार्टी के कार करता हूँ कि निरंतर पुर्शार्त और पर्यास के प्रणाम एक बाई प्रोड़क्ट है और इसलिए साथियों हमें निरंतर नई पीडियों को भी तयार करना है और एक बात मान के चलिए जो यह सोचता है कोई आएगा तो मेरा क्या होगा वो मान के चल रहे हैं कोई आएगा तो नहीं लेकिन तुम जहाँ वहाँ से कहीं उपर जा नहीं सकते हो जैसे जैसे नीचे तुम नए लोगों के लाते जाओगे वैसे वैसे तुम उपर चले जाओगे उपर जाने का तरीका यही है कि नीचे जितनी मजबूती देते हैं हैं उतना उपर जाने की गारंटी पक्की हो जाती है कुछ लोगों की मानसीखता रहती है करें यार आये गया तो मेरा क्या होगा वो आएगा तो आपकी मजबूती बढ़ेगी आपकी इज़त बढ़ेगी और आपके द्वारा इच्छित कामों को परणाम लेने में वो आपका साथी बन करके काम करेगा साथ्यों लोगतांत्रिक मुल्यों को जीने वाली हमारी पार्टी है हम व्यवस्था में भी लोगतंत्र को स्विकार करते हैं हम विचार में भी लोगतंत्र को स्विकार करते हैं हम संसकार में भी लोगतंत्र को स्विकार करते हैं हमारा एस सदस्यता अभियान उस नई उचाईयों को पार करने वाला बने समाज के अधिक्तम लोग के मैं तो शुरू यहीं चाहूंगा आप अपने इलाके में कि जिस पोलिंग बूथ में सी ग्रेड का पोलिंग बूथ मानते हैं न सदस्यता अभियान वहीं से शुरू करो जिसे आप पिछले दो तीन चुनाओं में जिसको सी ग्रेड का पोलिंग बूथ मानते हैं जहां पर आपको मिनिमम भूट मिले है सदस्ता अभियन वहीं शुरू करना जी दोस्तों चुनोती को चुनोती देना ये तो भारतिय जनता पार्टी की रगों में है जहां सदस्ता है जहां स्विकारियता है जहां सम्मान है आदर सत्कार है वहां तो मेंबर्जिप करना आसान हो जाएगा उसको करते भी रहना है लेकिन जहां चुनोती है वहीं दिलों में कमल खिलाना है और हमारी कसुटी सिमा है साथियो आज देश के गरीब का सबसे अधिक विश्वास हमारी नीतियों में हैं हमारे निर्ड़ों में हैं हमने लिये हुए रास्ते से मिले परणामों में है और इसलिए हमें उस सामर्ते के साथ आगे भढ़ना है मुझे पक्का विश्वास है नड़ाजी के नेत्रुतों में पार्टी की संगठन की शक्ती पूरी तरह लगी है तब भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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